भाई इस फ़ोटो को मेरे लोकल एरिया में जितने लोग हैं वो लोग जानते होंगे। जियापुर के ये मृत्युंजय यादव हैं, जो कि मेरे पैसे तो भाई दो साल से दे नहीं रहे हैं। और मैं इनको आज तक भाई मैं तुमको कुछ नहीं बोल रहा था, इसलिए क्योंकि विश्वजीत और उमेश भैया के चलते, समझ में आ रहा है ना। और तुम इतना नीच निकलोगे ना, मैं सम, कभी सोच भी नहीं सकता था। ठीक, एक दिन के पैसे ले करके बोले आज इवनिंग में दे दूंगा, और तुम दो साल प्लस हो गया और फ़ोन नहीं उठा रहे हो, ना मैसेज सीन कर रहे हो, और क्या ही बताएं यार, बहुत बनते हो टीम युवा नेता हो तुम ना, राष्ट्रीय युवा नेता हो ना, लेकिन फिर भी तुम्हारे अंदर नीचता कूट कूट के भरी है यार। इतने नीच क्या ही बताएं। जब पैसे देने की औकात नहीं होती है ना, तो किसी से लिया भी मत करो, समझे। मैं समझूंगा किसी भिखारी बाद में मिल जाते हो मार्केट में, रास्ते में तो देखते हो तो छिपते हो ऐसे जैसे नेउर की तरह छिपते हो तुम, और छुप के क्यों भागते हो भाई। ऐसा काम करो ना कि सीना तान के चलो। तुम लाइफ में बहुत, मैं तुम्हारे गांव में बहुत जिससे भी पूछा हूँ ना, तुम्हारा लो कैरेक्टर मिलता है यार। ऐसा काम मत करो ना कि छुप के चलना पड़े, ऐसा काम करो ना कि सीना तान के तुम चल सको मार्केट में या कहीं पर भी। हाँ, समाज सेवी बनते हो यार, पहले खुद का कैरेक्टर एक परफेक्ट बनाओ तब जाके। और ये तुम मजबूर किए हो मुझे यहाँ पे ऐसे बोलने के लिए, मजबूर किए हो भाई, तब जाके ऐसे बोल रहा हूँ, ठीक ना। मैं उन लोगों का मतलब मुंह देख रहा था कि भैया लोग हैं, मैं क्या ही बोलूँ, लेकिन अब यार कोई कितना ही वेट करेगा भाई। जैसे तुमको ज़रूरत थी उसी तरह सबको ज़रूरत होती है, ठीक ना। लेकिन मैं नहीं जानता था कि तुम इतना मतलब गिरे हुए इंसान हो, नहीं तो मैं तुमको पैसा ही नहीं दिया होता, ठीक। खैर कोई बात नहीं, इंसान को या तो जीत मिलती है या तो सीख मिलती है, और मुझे सीख मिली है, ठीक ना। रख लेना मेरा पैसा और पचा लेना, लेकिन पचा नहीं पाओगे, बट मैं फिर भी यूँ समझ लूँगा ना कि किसी भिखारी को मैं दे दिया, और जो कि नीच भिखारी था, समझे।